सोलन में इस बार दिवाली मनाने के लिए और पटाखे बेचने के लिए विशेष नियम लागू किए गए हैं और अगर कोई भी व्यक्ति इन नियमों की अवहेलना करता हुआ पाया जाता है तो उस पर नियमों के तहत सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है। इस बार भी पटाखे चयनित स्थानों पर ही बेचे जाएँगे और अगर चयनित स्थानों के अलावा कहीं कोई व्यक्ति बेचता हुआ पाया जाता है तो उस पर कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जिला पुलिस अधीक्षक मधुसूदन शर्मा ने बताया कि इस बार पटाखे विक्रेता अगर चाइनीज पटाखे बेचता है तो उसे उससे जुड़ी दस्तावेज भी रखने पड़ेंगे। उन्होंने बताया कि सोलन में पटाखे 10 बजे रात से सुबह 6 बजे तक जलाने पर पूरा प्रतिबंध है। साथ ही अस्पताल के आसपास पटाखे जलाने पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध है। उन्होंने ये भी कहा कि लड़ीदार पटाखे चलाने पर पूर्ण रूप से रोक लगा दी गई है। उन्होंने सभी शहरवासियों से अपील की है कि वह नियमों के तहत ही दिवाली मनाएँ, अन्यथा उन पर नियमों के अनुसार कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
दिवाली के त्यौहार पे मेरा आम जनता से आग्रह है और पटाखे बेचने वालों से भी आग्रह है कि एसडीएम सोलन ने एक नोटिफिकेशन किया है, एक ऑफिस ऑर्डर पास किया है, उसमें उन्होंने स्थान चिन्हित किए हैं कि इन स्थानों के ऊपर पटाखे बेचे जा सकते हैं। तो कृपया उन्हीं स्थानों पर पटाखे बेचें और खरीदने वाले भी उन्हीं स्थानों से पटाखे खरीदें जहाँ पे एसडीएम सोलन ने नोटिफिकेशन की है। इसके अलावा माननीय उच्चतम न्यायालय प्रदेश सरकार ने एडवाइजरीज जारी की हैं। उसके अंतर्गत जो विदेशी विदेश में बने हुए पटाखे हैं उसमें भारत सरकार ने जो प्रक्रियाएँ बनाई हैं उसके द्वारा खरीदे गए पटाखे ही बेचे जा सकते हैं, अन्यथा नहीं बेचे जा सकते। इसलिए मेरा ये अनुरोध है कि पटाखे जो बेचने वाले रिटेलर्स हैं वो ये सुनिश्चित करें कि उन्होंने जो विदेशी पटाखे अगर बेचने हैं तो वो सही पटाखे हों और उसका उनके पास प्रूफ होना चाहिए कि जिससे उन्होंने खरीदे हैं उसने प्रॉपर लाइसेंस लिया था और जो प्रक्रिया है भारत सरकार की उसके द्वारा ही ये पटाखे, विदेशी पटाखे हैं जो वो खरीदे गए हैं। इसके अलावा शाम को 10 बजे से लेके सुबह 6 बजे तक पटाखों के चलाने पर प्रतिबंध है। तो मेरा सबसे ये आग्रह है कि ये जो नियम बनाया गया है ध्वनि प्रदूषण और धुआँ प्रदूषण, इसको मद्देनजर रखते हुए बनाया गया है। ये हमारे सबकी भलाई के लिए है। वातावरण सुनिश्चित करना कि हमारा वातावरण स्वच्छ रहे उसके लिए है, तो इसके ऊपर कृपया अमल करें।